हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके फोन में गलेरी से कोई फोटो डिलिट नहीं हो रहा है तो यहाँ पे आप लोग यहाँ पे इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए गाईज मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपके फोन से यहाँ पे जो फोटो है वो डिलिट नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे तो इसके लिए आपको यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है दोस्तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पे अपने फोन में सेटिंग को ओपन करना है सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको उपर क्योर स्लाइट करनी है उसके बाद यहाँ पे आपको एपलिकेशन का ओप्सन आता है तो यहाँ पे क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पे आपको Manage Application पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आपको सर्जबार दिखेगा तो यहाँ पे आपको सर्जबार पे क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पे आपको जो है गलेरी लिखना है तो आप लोग यहाँ पे इस तरीके से लिखे और उसको open कर लेजिए open करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको इस तरीके से दिखाई देगा तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है यहाँ पे आपको app permission पे click करना है यहाँ पे click करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे file and media का जो option आ रहा है तो यहाँ पे आपको click करना है और file and media को यहाँ पे allow कर देना है तो यहाँ पे आप लोग जैसे ही इसका permission allow करेंगे तो फिर उसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे गिलेरी में जाके कोई फोटो डिलीट करेंगे तो आपके फोन से जो भी फोटो आप डिलीट करना चाहते हैं तो वो जो है असानी से यहाँ पे डिलीट हो जाएगा तो इस तरीके से यहाँ पे आप लोग अपने फोन में अगर आपके फोन में गिलेरी में कोई फोटो डिलीट नहीं हो रहा है तो उसको डिलीट कर सकते हैं